अब रुक करते हैं shimla की ओर। शिमला में आग का भयानक तांडव, 6 परिवार हुए बेघर, करोड़ों का हुआ नुकसान। himachal pradesh के शिमला में आग लगने का मामला सामने आया है। दरअसल ये आग चिड़गांव क्षेत्र के तहत धमवाड़ी पंचायत के गजियानी गांव में लगी है। यहां पर 3 मकान जलकर खाक हो गए हैं, लेकिन घटना में 6 परिवार बेघर हो गए हैं। वहीं अग्निकांड में 1 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। हालांकि किसी भी तरह की जनहानि नहीं हुई है। आगजनी की यह घटना कल सोमवार शाम को घटी है और लकड़ी के मकानों में इतनी तेजी से आग फैली कि पूरा गांव सहम गया। सूचना मिलते ही रोहड़ू से दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। स्थानीय लोग पहले से आग पर काबू पाने के लिए मौके पर जुटे हुए थे और मौके पर पहुंची पुलिस और प्रशासन की टीम ने आग लगने का कारण प्राथमिक जांच में बिजली का शॉर्ट सर्किट बताया है और दमकल वाहन के समय पर मौके पर पहुंचने से आसपास के कई घर को बचा लिया गया है। वहीं रोहड़ू के एसडीएम DR Sharma ने बताया है कि प्रभावितों के प्रति परिवार 5000 की फौरी राहत प्रदान की गई है और उनके रहने का भी प्रबंध किया गया है।